Hello everyone, welcome back to the channel. मैं अदिति एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आपके अपने YouTube channel current affairs by Ravi पर। तो आज की इस हमारी शॉर्ट वीडियो में हम जो है शिखर सम्मेलन 2024 से जुड़े इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखेंगे। इसमें जो है ऑलमोस्ट हम 25 क्वेश्चन देखेंगे विद इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो है आपके क्वेश्चंस रहेंगे। तो वीडियो के साथ आप एंड तक बने रहिएगा, आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल वीडियो रहेगी। कम टाइम में जो है मैं आपको काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन देने वाली हूँ इस वीडियो में। तो वीडियो को आप लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। अगर आप चैनल पे न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और अगर अब तक आपने हमारी डेली Current Affairs की क्लासेस को ज्वाइन नहीं करा तो ज़रूर ज्वाइन करिएगा। सुबह जो है आपको चार बजे अब वीडियो प्रोवाइड करवाई जाती है, ठीक है, क्योंकि काफ़ी सारे बच्चों के कमेंट थे, उन्हें जल्दी वीडियो चाहिए Current Affairs की, तो चार बजे आपके Ravi Sir द्वारा Current Affairs की वीडियो आपको प्रोवाइड करवाई जाती है इस चैनल पर। तो आप डेली Current Affairs की क्लासेस लेने के लिए भी हमारे साथ जुड़ सकते हैं। तो चलिए आज के सेशन की तरफ आते हैं। तो विश्व हाइड्रोजन शिखर सम्मेलन और प्रदर्शनी 2024 जो है ये आपकी कहाँ पर आयोजित की गई है? तो राइट आंसर इसका आपका ऑप्शन नंबर ए रहेगा फ्रेंड्स, नीदरलैंड के रोटरडैम में जो है विश्व हाइड्रोजन शिखर सम्मेलन और प्रदर्शनी 2024 का आयोजन हुआ है। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात करें तो 2024 विश्व हाइड्रोजन शिखर सम्मेलन का जो मुख्य उद्देश्य है वह है दुनिया में हरित हाइड्रोजन प्रौद्योगिकी और हरित हाइड्रोजन आधारित ईंधन के उपयोग को बढ़ावा देना। फ्रेंड्स वहीं जो राष्ट्रीय हाइड्रोजन मिशन है ये आपका लॉन्च करा गया था केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा 4 जनवरी 2022 को, किसकी अध्यक्षता में? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की अध्यक्षता में, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट भी आपने ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आते हैं। तो क्रिटिकल मिनरल मिनरल्स शिखर सम्मेलन 2024 का जो आयोजन है ये कहाँ पे हुआ? तो option number D right answer रहेगा हमारा, नई दिल्ली में जो है इसका आयोजन किया गया था। क्रिटिकल मिनरल्स शिखर सम्मेलन 2024 का आयोजन जो है फ्रेंड्स ये लोधी एस्टेट नई दिल्ली में इंडिया हैबिटेट सेंटर में जो है वो किया गया था। और क्रिटिकल मिनरल्स शिखर सम्मेलन जो है ये एक महत्वपूर्ण कार्यक्रम है जिसका कि मुख्य उद्देश्य है महत्वपूर्ण खनिज लाभों और प्रसंस्करण उद्योग में सहयोग को बढ़ावा देना, ज्ञान साझा करना और नवाचार को बढ़ावा देना। नेक्स्ट देखिए, पहला जो परमाणु ऊर्जा शिखर सम्मेलन है 2024 में ये कहाँ पर आयोजित किया गया? काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो देखिए राइट आंसर आपका इसका ऑप्शन नंबर बी रहेगा एकदम, बेल्जियम के ब्रुसेल्स में जो है फ्रेंड्स पहले परमाणु ऊर्जा शिखर सम्मेलन 2024 का आयोजन किया गया था। आइए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर कर ले क्वेश्चन से रिलेटेड। तो देखिए शिखर सम्मेलन की व्यवस्था जो है ये अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी और बेल्जियम द्वारा सहयोगात्मक रूप से की गई थी, जिसका कि मुख्य उद्देश्य था शुद्ध शून्य उत्सर्जन और सतत विकास लक्ष्यों को प्राप्त करने में परमाणु ऊर्जा का उपयोग करने हेतु अपनी रणनीतियों और योजनाओं को प्रस्तुत करने की अनुमति देना।
क्वेश्चन में बात आपकी आई है अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी की, तो आइए इससे जुड़े कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लें। तो इसकी जो स्थापना है ये कब करी गई थी? 1957 में। मुख्यालय की बात करें तो वो है ऑस्ट्रिया के वियना में और करंट में जो महानिदेशक हैं आई ए ई ए के वो है friends Rafael Mariano Grossi. Friends जितनी एडिशनल इन्फॉर्मेशन आपको हमारी वीडियो में प्रोवाइड करवाई जाती है उतनी एडिशनल इन्फॉर्मेशन आपको कहीं भी प्रोवाइड नहीं करवाई जाती, ठीक है। तो वीडियो को आप लाइक और शेयर करके हमारा हौसला ज़रूर बढ़ाइएगा। इसी तरह जो है मैं आपको इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक एकदम शॉर्ट टाइम में कवर करवाती रहूँगी। नेक्स्ट है आपका क्वेश्चन, जनवरी 2024 में गुजरात के किस शहर में 10वां वाइब्रेंट गुजरात ग्लोबल समिट जो है इसका आयोजन किया गया? Right answer option number A रहेगा, गुजरात की कैपिटल गांधीनगर में। तो प्रधानमंत्री मोदी ने महात्मा मंदिर गांधीनगर में जो है 10वें वाइब्रेंट गुजरात ग्लोबल समिट 2024 का जो है उद्घाटन किया था। प्रधानमंत्री ने उद्घाटन समारोह को संबोधित करते हुए जो है दो हज़ार सैंतालीस तक भारत को विकसित बनाने का संकल्प दोहराया। 10वें वाइब्रेंट गुजरात ग्लोबल समिट 2024 का जो फ्रेंड्स विषय था वो था gateway to the future. Next देखिए, आसियान भारत वरिष्ठ अधिकारियों की अधिकारियों की जो 26वीं बैठक थी इसका आयोजन कहाँ पे किया गया था? तो ऑप्शन नंबर बी आपका एकदम करेक्ट आंसर रहेगा, भारत के नई दिल्ली में जो है आसियान भारत वरिष्ठ अधिकारियों अधिकारियों की 26वीं बैठक आयोजित हुई थी। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात करें तो फ्रेंड्स आसियान भारत वरिष्ठ अधिकारियों की जो 26वीं बैठक थी ये नई दिल्ली में आयोजित की गई थी। पूर्वी मामलों के सचिव जयदीप मजूमदार ने सिंगापुर के विदेश मंत्रालय में स्थायी सचिव अल्बर्ट चुआ के साथ बैठकर की सह अध्यक्षता की थी इस बैठक की, ठीक है। 26वीं जो ए I S O M में आसियान भारत संबंधों के दायरों को जुड़ाव के तीन स्तंभों अर्थात राजनीतिक सुरक्षा, आर्थिक और सामाजिक संस्कृति में जो है वो दर्शाया गया था। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका है, भारत के मुख्य न्यायाधीश डी वाई चंद्रचूड़ ने सभी जी ट्वेंटी सदस्यों के मुख्य न्यायाधीशों के शिखर सम्मेलन जे ट्वेंटी में जो है वो कहाँ पे पार्टिसिपेट करा? तो option number A right answer रहेगा, ब्राजील के रियो डी जेनेरियो में जो है फ्रेंड्स हमारे मुख्य न्यायाधीश जो कि 50वें नंबर के मुख्य न्यायाधीश हैं डॉक्टर वी आई चंद्रचूड़, इन्होंने जो है जे ट्वेंटी में पार्टिसिपेट करा था। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात करें तो भारत के मुख्य न्यायाधीश डी वाई चंद्रचूड़ ने सभी जी ट्वेंटी सदस्यों के उच्च न्यायालय और संवैधानिक अदालतों के प्रमुखों के शिखर सम्मेलन जे ट्वेंटी में जो है फ्रेंड्स भाग लिया। जे ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का आयोजन जो है ये ब्राजील के संघीय सुप्रीम कोर्ट द्वारा जी ट्वेंटी दो हज़ार चौबीस की ब्राजील की अध्यक्षता में किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, C D S general Anil Chauhan की अध्यक्षता में त्रिसेवा सम्मेलन परिवर्तन चिंतन दो टू का आयोजन जो है ये कहाँ किया गया? Right answer option number A रहेगा, नई दिल्ली में जो है इसका आयोजन हुआ था। किसका? परिवर्तन चिंतन टू का।
आइए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जानते हैं। तो परिवर्तन चिंतन टू की अध्यक्षता जो है फ्रेंड्स ये chief of defence staff general Anil Chauhan ने करी, जो कि हमारे सेकंड सीडीएस हैं। फर्स्ट सीडीएस थे हमारे विपिन रावत जी। ये जो है फ्रेंड्स ये नई दिल्ली में आयोजित की गई थी और इस कार्यक्रमों में जो है तीनों सेनाओं के मुख्यालयों, सैन्य मामलों के विभाग, एकीकृत रक्षा स्टाफ मुख्यालय के अधिकारियों और चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी की विभिन्न उप समितियों के सदस्यों ने जो है वो पार्टिसिपेट करा था। नेक्स्ट देखिए, सोलहवां विश्व भविष्य ऊर्जा शिखर सम्मेलन 2024 जो है फ्रेंड्स इसका आयोजन कहाँ किया गया? Right answer option number A रहेगा आपका, संयुक्त अरब अमीरात के अबू धाबी में। सोलहवां भविष्य विश्व भविष्य ऊर्जा शिखर सम्मेलन जो है ये अबू धाबी में आयोजित हुआ था। अगर बात करें सम्मेलन के मुख्य उद्देश्य की तो फ्रेंड्स इसका मुख्य उद्देश्य वैश्विक जलवायु कार्यवाही, नवीकरणीय ऊर्जा, ऊर्जा सुरक्षा और सतत विकास जैसे प्रमुख मुद्दों पर बातचीत को बढ़ावा देना है। और इसका जो कंक्लूजन था वो था वैश्विक तापमान वृद्धि को 1.5 डिग्री सेल्सियस तक सीमित रखने के लिए वित्तीय निवेश पर जोर दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र के जनसंख्या और विकास आयोग की फिफ्टी सेवेंथ बैठक में देश का प्रतिनिधित्व करने वाली पहली वाली महिला सरपंच जो है वो कौन बनी? ठीक है, तो राइट आंसर इसका आपका ऑप्शन नंबर डी रहेगा, उपयुक्त सभी। तो हेमा कुमारी, नीरू यादव और सुप्रिया दास दत्ता जो हैं फ्रेंड्स ये संयुक्त राष्ट्र के जनसंख्या और विकास आयोग की फिफ्टी सेवेंथ बैठक में देश का प्रतिनिधित्व करने वाली महिला सरपंच जो हैं वो बनी है। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, कौन सा देश जुलाई 2024 में पहली बार जो है यूनेस्को की विश्व धरोहर समिति की मेजबानी करेगा? Right answer option number A है आपका, हमारा प्यारा भारत जो है ये जुलाई 2024 में फ्रेंड्स पहली बार यूनेस्को की विश्व धरोहर समिति की मेजबानी करेगा। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखते हैं क्वेश्चन से रिलेटेड। तो देखिए भारत जो है ये पहली बार 21 से 31 जुलाई 2024 तक नई दिल्ली में यूनेस्को की विश्व धरोहर समिति की अध्यक्षता और मेजबानी करेगा। यूनेस्को की विश्व धरोहर समिति का जो है फ्रेंड्स फोर्टी सिक्स्थ सत्र नई दिल्ली में आयोजित किया जाएगा। क्वेश्चन में बात यूनेस्को की आई है, जिसे कि संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक, वैज्ञानिक और सांस्कृतिक संगठन के नाम से जाना जाता है। इसका मुख्यालय है फ्रांस के पेरिस में। स्थापना इसकी करी गई थी सिक्सटीन नवंबर नाइनटीन फोर्टी फाइव के फोर्टी फाइव को। बात करें इसके प्रमुख की तो करंट में ऑड्रे अजोले जो है फ्रेंड्स वो यूनेस्को के प्रमुख हैं। नेक्स्ट देखिए, अट्ठाईसवां संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन 2023 जो है फ्रेंड्स ये कहाँ पर आयोजित हुआ? तो राइट आंसर आपका रहेगा ऑप्शन नंबर डी दुबई में। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात करें तो कोप अट्ठाईस या फिर अट्ठाईसवां संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन सम्मेलन जो है फ्रेंड्स ये दुबई संयुक्त अरब अमीरात में आयोजित किया गया था। ये सम्मेलन जो है ये जलवायु परिवर्तन पर दुनिया का एकमात्र बहुपक्षीय निर्णय लेने वाला मंच है। इसका उद्देश्य जो है वो सरकारों को वैश्विक तापमान वृद्धि को सीमित करने और जलवायु परिवर्तन से जुड़े प्रभावों के अनुकूल नीतियों पर सहमत होना है। कोप अट्ठाईस के जो अध्यक्ष हैं फ्रेंड्स उनका नाम है सुल्तान अल जाबेर और भारत की तरफ से इसमें अध्यक्षता करी हमारे पीएम नरेंद्र मोदी जी ने।
नेक्स्ट है आपका वर्ष 2023 में विश्व के पहले आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सुरक्षा शिखर सम्मेलन की मेजबानी किस देश ने की? तो right answer option number B रहेगा आपका ब्रिटेन ने। नेक्स्ट देखिए, जनवरी 2024 में किस राज्य में नौवें भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव 2023 जो है फ्रेंड्स इसका आयोजन किया गया? Right answer option number A रहेगा आपका हरियाणा राज्य में जो है नौवें भारत अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव 2023 का आयोजन किया गया था। आते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो फ्रेंड्स नाइन्टी फ़र्स्ट इंटरपोल महासभा जो कि 2023 में हुई, ये जो है ये कहाँ पर आयोजित हुई थी? तो ये आपकी आयोजित हुई थी ऑस्ट्रिया के वियना में, यानी कि ऑप्शन नंबर सी आपका एकदम करेक्ट आंसर रहेगा। अगर बात करें इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की तो इंटरपोल की जो नाइन्टी फ़र्स्ट महासभा थी फ्रेंड्स ये दिसंबर 2023 में ऑस्ट्रिया के वियना में आयोजित की गई थी। इस महासभा में जो है वित्तीय अपराध और भ्रष्टाचार को रोकने, ऑनलाइन बाल यौन शोषण से निपटने और इंटरपोल के भीतर विविधता को बढ़ावा देने के लिए प्रस्ताव पारित किए गए थे। इंटरपोल जो है फ्रेंड्स इसकी स्थापना की गई थी सात सितंबर 1923 को। मुख्यालय इसके हैं लियोन में। करंट अध्यक्ष हैं अहमद नासर अल रईसी और सदस्य देश हैं इसके टोटल 195। नेक्स्ट क्वेश्चन आज का, किस देश ने सूडान पर अंतर्राष्ट्रीय मानवतावाद सम्मेलन का आयोजन किया? Right answer option number A रहेगा आपका पेरिस ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, मानव अधिकार की सार्वभौमिक घोषणा पर पचहत्तरवें अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो right answer option number B रहेगा आपका फ्रेंड्स ओडिशा के भुवनेश्वर में। और इस सम्मेलन का जो विषय था वो था सार्वभौमिक मूल्य और राष्ट्रीय वास्तविकताएं, भारतीय संदर्भ में मानवाधिकारों की सार्वभौमिक घोषणा की खोज। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय सेना के तीनों अंगों के बीच संयुक्तता और एकीकरण प्रयासों को बढ़ावा देने के लिए प्रथम परिवर्तन चिंतन सम्मेलन 2024 जो है फ्रेंड्स ये कहाँ पर आयोजित किया गया? Right answer option number C है आपका नई दिल्ली में। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की बात करें तो परिवर्तन चिंतन जो है ये अग्रणी त्रिसेवा सम्मेलन है। इसे 8 अप्रैल 2024 को नई दिल्ली में आयोजित किया गया है। इस एक दिवसीय सम्मेलन की अध्यक्षता chief of defence staff general Anil Chauhan ने करी। नेक्स्ट देखिए, जी सेवन शिखर सम्मेलन 2023 जो है फ्रेंड्स की कहाँ पर आयोजित हुआ? तो option number A right answer रहेगा जापान में। फोर्टी नाइन्थ जी सेवन शिखर सम्मेलन जो है फ्रेंड्स ये 2023 के हिरोशिमा शहर में आयोजित किया गया था। संस्करण था इसका फोर्टी नाइन्थ 2023 में। भारत की तरफ से अध्यक्षता करी हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने। ग्रुप ऑफ सेवन के बारे में जानते हैं तो फ्रेंड्स ग्रुप ऑफ सेवन को पहले ग्रुप ऑफ सिक्स के रूप में जाना जाता था। 1976 में कनाडा की शामिल होने से इसके बाद इसका नाम पड़ गया ग्रुप ऑफ सेवन। और पहला जी सेवन शिखर सम्मेलन जो है फ्रेंड्स ये आपका हुआ था फ्रांस में, कब? 1975 में। जी सेवन शिखर सम्मेलन जो 2024 है फ्रेंड्स ये आयोजित होगा इटली में। नेक्स्ट देखिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने global textile expo Bharat Tex 2024 का उद्घाटन कहाँ किया?
Right answer option number A रहेगा नई दिल्ली में। तो फ्रेंड्स, भारत टेक्स का मतलब है भारत टेक्सटाइल। ये जो है ये कपड़ा के क्षेत्र में एक वैश्विक सम्मेलन है। भारत टेक्स 2024 भारत की समृद्ध सांस्कृतिक विरासत और कपड़ा परंपराओं से लेकर नवीनतम तकनीकी नवाचारों तक संपूर्ण कपड़ा उद्योग मूल्य श्रृंखला का एक व्यापक प्रदर्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, भारत की सबसे बड़ी और अपनी तरह की पहली गतिशीलता प्रदर्शनी भारत मोबिलिटी ग्लोबल एक्सपो 2024 का आयोजन कहाँ पर किया गया? Right answer option number B रहेगा आपका फ्रेंड्स, नई दिल्ली के भारत मंडपम में। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने जो है नई दिल्ली के भारत मंडपम में भारत की सबसे बड़ी और अपनी तरह की पहली मोबिलिटी प्रदर्शनी भारत मोबिलिटी ग्लोबल एक्सपो 2024 में एक कार्यक्रम में संबोधित किया। भारत मोबिलिटी ग्लोबल एक्सपो 2024 जो है ये मोबिलिटी और ऑटोमोटिव मूल्य श्रृंखलाओं में भारत की क्षमताएं जो है वो दिखाई गई। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्ष 2024 के लिए प्रथम सेना कमांडर सम्मेलन जो है ये कहाँ पर आयोजित किया गया? तो ये आपका आयोजित करा गया था नई दिल्ली में। Option number B correct answer रहेगा। और फ्रेंड्स, इस सम्मेलन की जो अध्यक्षता है ये नई दिल्ली में थल सेना अध्यक्ष जनरल मनोज पांडे द्वारा की गई। नेक्स्ट क्वेश्चन, अप्रैल 2024 को पहला अमेरिका जापान फिलीपींस शिखर सम्मेलन जो है ये कहाँ शुरू हुआ? तो राइट आंसर इसका रहेगा ऑप्शन नंबर बी आपका अमेरिका के वॉशिंगटन में। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, विश्व सरकार शिखर सम्मेलन 2024 का जो आयोजन है फ्रेंड्स ये कहाँ पर किया गया? Right answer option number D रहेगा, दुबई में आयोजित किया गया था फ्रेंड्स विश्व सरकार शिखर सम्मेलन 2024। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कवर करते हैं तो विश्व सरकार शिखर सम्मेलन संगठन एक वैश्विक तटस्थ गैर लाभकारी संगठन है। इसका उद्देश्य है सरकारों के भविष्य को आकार देना। दुबई में आयोजित 2024 विश्व सरकार शिखर सम्मेलन में भारत, तुर्की और कतर को जो है फ्रेंड्स सम्मानित अतिथि के रूप में नामित किया गया। बात करें शिखर सम्मेलन के विषय की तो वो था भविष्य की सरकारों को आकार देना। नेक्स्ट आपका है फोर्टी थर्ड आसियान शिखर सम्मेलन 2023 कहाँ पर आयोजित किया गया? तो ये आपका आयोजित करा गया था इंडोनेशिया के जकार्ता में। देखिए थीम था इसका Asian matters epicentrum of growth. Asian जो है इसके बारे में जानते हैं तो आसियान दक्षिण पूर्व एशियाई राष्ट्रों का एक संगठन है जिसकी स्थापना 8 अगस्त 1967 को करी गई थी। मुख्यालय जकार्ता में है। करंट अध्यक्ष है ली सिन लुंग। करंट सदस्य देश हैं इसके 10, जिनमें है Brunei, Cambodia, Indonesia, Laos, Malaysia, Myanmar, Philippines, Singapore, Thailand और वियतनाम। और फ्रेंड्स पूर्वी तिमोर जो है ये आसियान का 11वां सदस्य देश बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि लास्ट क्वेश्चन है, शंघाई सहयोग संगठन यानी कि एससीओ शिखर सम्मेलन 2023 की मेजबानी किस देश ने की? Right answer option number B है आपका भारत द्वारा जो है एससीओ शिखर सम्मेलन 2023 की मेजबानी की गई। फ्रेंड्स 2023 में इसका 23वां संस्करण आयोजित किया गया था और थीम था टुवर्ड्स अ सिक्योर एससीओ।
एससीओ जो है फ्रेंड्स इसकी स्थापना 2001 में हुई थी। मुख्यालय इसके बीजिंग में है और सेक्रेटरी जनरल है इसके व्लादिमीर नोरोव। करंट महासचिव हैं यांग मिंग। तो यहाँ पे हमारे 25 क्वेश्चन कंप्लीट होते हैं। अब आपसे वन क्वेश्चन का टेस्ट लूंगी जिसका आंसर आप कमेंट सेक्शन में देंगे। तो पहला परमाणु ऊर्जा शिखर सम्मेलन 2024 कहाँ पर आयोजित हुआ? राइट आंसर आपने मुझे कमेंट सेक्शन में देना है। और हमारी पेड eBooks के लिए हमारी वेबसाइट आप विजिट कर सकते हैं, W W dot Ravi books P D F dot com के नाम से है। वहाँ पे आपको हमारी सारी Current Affairs की पेड पी डी एफ्स मिल जाएंगी। इसके अलावा आपको फ्री पीडीएफ हमारे Telegram channel current affairs by Ravi पे दिया जाता है और हमारा ऐप भी है Ravi Study IQ GK के नाम से। अगर आपको फ्री टेस्ट लगाना है तो आप इसे भी इंस्टॉल कर सकते हैं। तो चलिए अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और इंपॉर्टेंट सेशन के साथ। Thank you so much for watching this video.